Good morning.
Good morning.
Good morning. तो आवाज आ रही है?
Yes ma'am.
Questions बनाए हैं? अच्छा, एज प्रॉब्लम हमने नहीं किया है ना, हमारे क्लास में तो नहीं हुआ है। नंबर वाला प्रॉब्लम्स हो गया था और वो हमने कर भी लिया है। किसी को कुछ पूछना है तो बताओ, ऑलमोस्ट सारा लास्ट ही कर दिए थे ना था उसमें से।
Yes.
चलो ठीक है, तो वो तो अब कुछ रिमेनिंग जो क्वेश्चन है, क्योंकि ईच एंड एवरी क्वेश्चन बताना तो पॉसिबल नहीं है, बट जितना बताया था हर वैरायटी का क्वेश्चन बता दिया है मैंने। तो अब अगर आप लोगों को कुछ में से कुछ पूछना है तो बताइए, नहीं तो फिर हम लोग प्रॉब्लम ऑन एज करेंगे, जिसमें क्वेश्चंस आपका इसी तरह का होगा, नंबर्स के फॉर्म में कुछ वर्ड्स में लिखा रहेगा, वही वे रहेगा, बट यही रहेगा जो भी नंबर का इंफॉर्मेशन दिया जाएगा वो इन टर्म्स ऑफ एज होगा। और एज अगर होगा तो क्या आएगा, कभी भी जो मान लो 5 साल बाद, 4 साल बाद, 7 साल बाद, तो क्या करना पड़ेगा, जो भी नंबर अभी एज है उसमें उतना जोड़ दो। अगर 10 साल पहले का एज पूछ रहा है तो उसमें 10 घटा दो। ठीक है, ये कनेक्टेड नहीं, ठीक है। तो यही चीज अभी अभी हम लोग को ध्यान में बस रखना है और उसके बेसिस पे जो जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है उसके बेसिस पे क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक है, इतना तो समझ में आ ही जाता है, है ना, इम्पोर्टेंट है तुम्हारे लिए। IT sector से सारा काम इतना पता होना चाहिए ना, तब तो जॉब होगा। जॉब तो अप्लाइड फील्ड ही होगा, काम करना ही पड़ेगा। हाँ अच्छा, हाँ आएगा, क्योंकि अप्लाइड फील्ड अगर आपका स्ट्रांग है ना तो आप इसे ये एक्सपेक्ट, मतलब आपको कहीं भी जॉब मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पहले होता था ना कि आपको अगर नॉलेज है थ्योरेटिकल तो that is sufficient माना जाता था, बट अब क्या होता है, हम रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन करते हैं, तो जहाँ अप्लाइड फील्ड आता है और ये एक अलग ही ब्रांच बन जाता है। कभी भी मैथमेटिक्स का एक अप्लाइड फील्ड जो भी आप पढ़ रहे हो उसका एक थ्योरेटिकली हर जगह सिर्फ क्या प्रोग्रामिंग लिख देना तो हमारा काम नहीं है, उस प्रोग्रामिंग को अप्लाई करना हमारा काम है, और उस कैसे वर्क कर रहा है, क्या कर रहा है, उसका फायदा कैसे होगा, ये सब चीज देखना है। तो अब ऑब्वियस सी बात है कि वो कहीं ना कहीं आएगा ही।
अप्लाइड फील्ड जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्योर मैथमेटिक्स पढ़ना शुरू करते हो तो कैसा सर दर्द होता है, और ये सब क्या है, जो भी पढ़ रहे हैं वो क्या है, एप्लीकेशन ऑफ that, तो अप्लाई कर रहे हैं। और ये समझना किसी के लिए भी ज्यादा समझना, एप्लीकेशन रिलेट करना आसान है, लेकिन एक्चुअल में जो थ्योरी पढ़ते हैं उसका एप्लीकेशन थोड़ा मुश्किल है। क्या हुआ, कॉपी मिल गया ना, अब शुरू करो। तब तक तुम पढ़े हो कुछ? चलिए पीडीएफ मैंने भेज दिया है। हाँ 22 है ना, आज एग्जाम होगा फर्स्ट ईयर। आप लोग में से कोई ऐसे भी अच्छा जिनका बैक वैक लगा है, पेपर देने वाले हैं मैथ में, खैर आज तो ऑनर्स पेपर होगा। चलो नहीं, आज ऑनर्स पेपर। चलो ठीक है, प्रॉब्लम ऑन एज कर लेते हैं। जिन लोगों का पेपर मेन पेपर आज होगा। चलो देखो क्या है क्वेश्चन। आसिन, हाँ इधर जरा ध्यान दे दीजिए। Sachin is younger than Rahul. Sachin is younger than Rahul by 4 years. If their age are in the respective ratio of 7 9, how old is Sachin? हाँ बनाना ही है। सचिन और राहुल का एज दिया है, सचिन is younger. अगर सचिन यंगर है तो अगर मान लो राहुल का एज एक्स होगा तो सचिन का एज माइनस चला जाएगा ना। Sachin is younger, younger means कम है एज, x - 4 हो जाएगा। दूसरा है their age are in respective ratio 7 9 का एज रेशियो है, 7 9 का रेशियो में कभी भी इंफॉर्मेशन रहता था तो क्या बोलते थे, कैसे करोगे?
7 by
कुछ कॉमन फैक्टर होता है उसमें, मान लो 1 कॉमन फैक्टर है तो एक का एज 7 एक दूसरे का एज 9 हो जाएगा, लेकिन 7 और 9 में हम वैलिड नहीं है because the difference is 4, क्योंकि एज का डिफरेंस जो है वो 4 है, तो हम इसको 7 और 9 तो नहीं ले सकते। बोलो ठीक है। तो अब यहाँ पे 7 कभी भी रेशियो होगा, लास्ट टाइम भी बताए थे, कभी भी रेशियो में एज रहता है तो हम उसको रेशियो को नंबर मानते हैं, साथ में उसका एक्स मल्टीपल ले लेंगे जो कि उसको नंबर बनाएगा। जैसे मान लीजिए ये चीज पहले भी बता चुके हैं, एक नंबर मान लो 4 है, ठीक है, और दूसरा नंबर 9 है, 8 है, तो क्या होगा, इसमें कॉमन फैक्टर है क्या?
ऑब्जर्व करके आता है तो ठीक है, ऑब्जर्व कर लेता है, आता है।
फिर से रिकॉर्ड करना होगा,
ऑब्जर्व कर लिया।
ठीक है। अब देखिए कभी भी यहाँ पे नंबर्स दे रहा है, आवाज आ रही है, मान लीजिए 7 और 9 का रेशियो है, तो 7 9, अगर 7 और 9 रेशियो दे रहा है, मतलब 7 और 9 वो नंबर नहीं है, ये रेशियो है। जैसे मान लीजिए 4/8,
मैम नेटवर्क बहुत पुअर।
तो 4 और 8 अगर है तो इसको क्या लिखोगे, 4 से कैंसिल करोगे तो 1/2 आ जाएगा। और ये जो 4 आ रहा है, 4 क्या है, इसका भी मल्टीपल है और इसका भी मल्टीपल है, तो एक कॉमन मल्टीपल होता है जो कि नंबर बनाता है, वो नंबर कंस्टिट्यूट करेगा उस फैक्टर के अकॉर्डिंग। तो 7x number, अगर 7 और 9x number है, सॉरी रेशियो है, तो 7x और 9x जो है वो नंबर हो जाएगा। ये x factor दोनों में क्यों इंक्लूड होता है ये हम पहले भी बताए थे, एकदम अच्छे से रख लीजिए, क्योंकि 7 और 9 रेशियो है, कॉमन फैक्टर आप रिमूव करते हैं। रेशियो क्या होता है, सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म होता है, तो कुछ ना कुछ उसका फैक्टर होगा जो कैंसिल होके आया होगा। चलो ठीक है, अच्छी बात है। तो क्या हो गया,
पासवर्ड 1 से 8 तक।
एक हम कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, चलो ठीक है। देखो सो नंबर आपके पास क्या था, एक का एज x है, सचिन का एज, सचिन is younger, तो राहुल का एज जो है वो x है, सचिन का जो एज है वो x - 4 है। साउंड कम करो, ये दोनों टर्म डिस्कनेक्टेड है।
मेरा डिस्कनेक्टेड।
तो 7 और 9 is the ratio, 7 और 9 रेशियो हो गया तो नंबर 7x और 9x हो जाएगा। और यहाँ पे देखो इसमें और किसी मेथड से हमको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दिया है कि दोनों के एज का डिफरेंस 4 है। तो अगर ये 9x है और ये 7x है तो आप सिंपली निकाल सकते हैं क्या 9x minus 7x, क्योंकि दोनों का एज का जो डिफरेंस है that is equal to 4।
बोलो लिख सकते हैं, क्योंकि 7 और 9 रेशियो था, 7x और 9x उसका एज हो गया, दोनों का जो डिफरेंस है, क्योंकि डिफरेंस यंगर और ओल्डर बोल रहा है मतलब डिफरेंस है, तो दोनों का जो एज डिफरेंस है that is 4। तो 7x 9x से ही 7x घटाओगे, बचा क्या 2x, 2x is equal to 4, तो x is equal to क्या आ जाएगा 2। तो x का वैल्यू 2 हो गया। अब x का वैल्यू 2 हो गया तो अगर प्रेजेंट एज पूछा जा रहा है तो 7x और 9x था, यही एज का रेशियो है ना, एज तो यही है, एज का रेशियो 7 9 है, एज है 7x और 9x, तो दोनों का एक का 7 हो गया और दूसरे का सॉरी 14 हो गया, एक का 18 हो गया। तो अब दोनों में आंसर किसका पूछ रहा है, जिसका पूछ रहा है वो एज बता दीजिए। सचिन का एज, तो सचिन का एज कम वाला था ना, तो 14 हो जाएगा, तो 14 ऑप्शन में नहीं है तो नन ऑफ these डालेंगे। कांट डिटरमाइन तो नहीं होगा because we can determine it, और हमने डिफरेंस के बेसिस पे निकाल लिया है, ठीक है। और किसी तरीका से निकालना चाहोगे तो यहाँ थोड़ा मुश्किल है निकालना, यहाँ डिफरेंस के बेसिस पे ही ये कैलकुलेशन पॉसिबल है, और किसी तरीके से ये क्वेश्चन नहीं बनता क्योंकि और कोई रिलेटिव इंफॉर्मेशन नहीं दिया है, दो वेरिएबल है, इंफॉर्मेशन एक ही दे रहा है, तो कैलकुलेशन थोड़ा मुश्किल था, ठीक है। सो यहाँ पे डिफरेंस के बेसिस पे ही आराम से बन रहा है। कहीं पे यहाँ पे 90% चांस था कि कंफ्यूज किया जाए, कांट बी डिटरमाइंड वाला ऑप्शन आएगा, बट ये नहीं होगा, डिफरेंस के बेसिस पे निकालिएगा तो नन ऑफ these option आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो तो जरा, P और Q, ये भी उसी तरह का क्वेश्चन है। The ratio between present age of P and Q 6:7, Q is 4 year old than P, what will be the ratio of age of P and Q after 4 years? पहले तो ये बोल दिया P और Q का एज रेशियो ये है, तो यहाँ पे भी वैसे ही निकालो, जस्ट पहले वाला क्वेश्चन बनाए थे, 6x और 7x is the age,
हम एज निकाल के प्लस 4 कर देंगे।
+4 दोनों में करेंगे और उसका रेशियो निकाल देंगे। सो 5 7x minus 6x क्या आ जाएगा, x is equal to
x equal to हो जाएगा 4,
4 because the difference is, देखो present age this he is 4 year old, 4 year old का मतलब क्या है, तुम 4 साल बड़े हो, 4 साल बड़े हो तो मतलब डिफरेंस ही बताया ना, तो x is equal to 4। अब x is equal to 4 है तो 6x 7x निकाल लीजिए, वो प्रेजेंट एज का रेशियो है और उसमें 4 जोड़ दीजिए, 4 4 दोनों के एज में, तो रेशियो आ जाएगा। तो 6x 6 into 4 24 plus 8 28
28 और 30।
32, 28 और 32 का जो रेशियो होगा, 28 32 कहीं और है, उसका सिंप्लीफाई और करो, 28 32 कैंसिल हो सकता है ना, हाँ दोनों में 4 जुड़ेगा क्योंकि आफ्टर बोल रहा है ना, what will be the ratio of age after 4 year, तो 4 ईयर में ऐसा थोड़ी होगा कि Q का एज बढ़ेगा P का एज रुक जाएगा, दोनों का एज बढ़ेगा ना, हाँ तो दोनों में 4 ऐड कर दोगे।
है ना, क्योंकि दोनों का एज बढ़ेगा। तो जब एडिशन आफ्टर 4 ईयर और बिफोर 4 ईयर या 5 ईयर कुछ भी बोलता है तो एज ऐड होगा वो दोनों में होगा, सब्सट्रैक्ट होगा दोनों में होगा। बस ये चीज दिमाग में रखिए, वो तो होना ही है क्योंकि एक का एज बढ़ेगा दूसरे का रुका हुआ एज तो नहीं है, साथ में ही चल रहा है। तो आपके पास क्या था 6x 7x, x is equal to क्या आ गया था 4, डिफरेंस जो है वो 4 है, 6 और 7 का रेशियो है, तो 6 और 7 6 इंटू 4 कर लोगे और यहाँ पे 7 इंटू 4 क्या हो गया ये 24, और ये क्या हो गया 28, और साथ में ये रेशियो प्रेजेंट एज है, प्रेजेंट एज। अब इसको अगर इसमें 4 साल बाद का बात कर रहा है तो 4 और ऐड कर लो, तो ये 4 ऐड करोगे तो ये 4 भी ऐड हो जाएगा। अब क्या हो गया, हाँ 28 बाई 32, तो 32 एंड 28 को कहीं देखो कैंसिल होने वाला है ऑप्शन, 2 से कैंसिल करोगे तो क्या होगा
7 है 14
6, 14 बटा 16, उसको भी कर लेंगे तो 7, 2 से कैंसिल करेंगे 7 8, 7:8, तो 7:8 जो रेशियो होगा वो 4 साल बाद होगा, तो 4 साल बाद का 7:8 8 ऑप्शन दे रहा है, देखो नहीं दे रहा है, so this is also none of this, यहाँ भी नहीं है, ठीक है।
7/8।
नेक्स्ट देखिए, the ratio between present age of P and Q is 5 and 7 respectively. The difference between them present age and P, देखो यहाँ पे थोड़ा रिलेशन डिफरेंट दे दिया है, पहले वाला एज नहीं दिया है। यहाँ क्या किया है, the difference between Q का प्रेजेंट एज और P का age after 6 year is 2, मतलब P का जो एज ले रहा है वो 6 साल बाद का ले रहा है, आफ्टर 6 ईयर बोल रहा है, और P का जो प्रेजेंट, Q का जो एज है वो प्रेजेंट एज ले रहा है।
बाद का
इन दोनों का डिफरेंस 2 है। What is the total P और Q का प्रेजेंट, P का और Q का प्रेजेंट एज का टोटल सम क्या होगा, ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे रिलेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वे में दिया है, इंफॉर्मेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वे में दिया है। प्रेजेंट एज का ratio 5x 7x,
7
5x 7x, हाँ ठीक है,
उसके बाद जो Q का प्रेजेंट एज है वो मतलब कि P का जो है 6 साल के बाद होगा वो।
डिफरेंस
नहीं 6 साल बाद, इन 6 साल बाद उसका एज और अभी इसका प्रेजेंट एज का डिफरेंस 2 है।
अभी का अभी वाला हुआ तो मैम यहाँ हो जाएगा एक का 6x मानेंगे तो दूसरा का x होगा।
देखो एक मिनट, इंफॉर्मेशन क्या है, पहला इंफॉर्मेशन दिया है the ratio is 5:7, ठीक है, 5:7 ही था ना। अब इसके बाद इसका एज अगर हम बात करें तो 5x और 7x लिख लो, ये हमेशा लिख ही लिया करो, आगे ही तभी प्रोसीड करिए, ये दे दिया। अब यहाँ पे सॉरी ये रेशियो P और Q था ना, अब क्या बोल रहा है, पी क्यू का प्रेजेंट एज, तो क्यू का प्रेजेंट एज जो है वो मान लो 7x हम ले सकते हैं, ठीक है। क्यू का प्रेजेंट एज और पी का एज आफ्टर 6 इयर्स का जो डिफरेंस है that is 2, मतलब माइनस 5x इसका प्रेजेंट एज है, हाँ आफ्टर 6 ईयर, तो इसमें प्लस ऐड हो जाएगा, ये टर्म जो है माइनस करेंगे then that is equal to 2। यही मतलब हुआ ना, क्योंकि P का प्रेजेंट सॉरी Q का प्रेजेंट एज और P का एज आफ्टर 6 इयर्स जो है वो दोनों का जो डिफरेंस है that is 2। तो इसका 6 साल बाद इसका एज क्या होगा, ये हो जाएगा 5x plus 3, present age इसका 7x, ठीक है। डिफरेंस 2 निकालो फिर, 7x यहाँ पे 2, हाँ वैल्यू x का 2 आ रहा है, -6x है, इधर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 5 2x,
हाँ मैम, हाँ सौ।
x का वैल्यू 2।
माइनस नहीं,
एज कभी माइनस नहीं होता,
प्लस 2 होगा।
वही
एज अगर माइनस भेजोगे तो तुम भूतकाल में बात कर रहे हो।
क्या 2 आ रहा है इसका वैल्यू।
तो
7 यहाँ पे 2x आ जाएगा, ये -6 है तो ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा ना, तो 6,
हाँ, टू आएगा।
एक्स का वैल्यू 4 आएगा।
वही तो हम भी सोच रहे हैं कि 2 कैसे आ गया, 6 प्लस 2, अब यहाँ पे 2 कैंसिल करोगे तो x का वैल्यू 4 आ जाएगा, 8 है और 2 है तो x का वैल्यू 4 आ गया। अब x का वैल्यू 4 आ गया है, इसके बाद क्वेश्चन का पार्ट क्या पूछ रहा है ये देख चेक कर लीजिए एक बार। क्वेश्चन में है, हाँ, what is the total of P and Q का प्रेजेंट एज। तो प्रेजेंट एज का रेशियो 5 और 7 दे ही दिया है, तो आपको x का वैल्यू ऑलरेडी मिल चुका है 4, तो प्रेजेंट एज का रेशियो 7x, 5x और 4x लीजिए, 5 into 4 20 and 7 into 4 28।
Ma'am 5 7
Ratio नहीं निकालना, रेशियो निकाला हुआ है, रेशियो पहले से दिया हुआ है ना, दोनों के एज का सम पूछ रहा है, तो 5 इंटू एक्स 20,
5 आएगा 40।
20 और 28।
इस एक 6 को इधर लेके आए हैं, हाँ इधर माइनस था
48 होगा, 48 ईयर।
मैम 48।
48, क्योंकि ये 28 हो गया, ये 20 हो गया, 20 प्लस 28 48। बोलो तुमको क्या कंफ्यूजन है बीबी? ये जो -6 था ना, ये इस माइनस से ये मल्टीप्लाई हुआ तो प्लस है वो माइनस हो गया, ये इधर चला। डिफरेंस क्वेश्चन में बोला था ना, the difference between the A Q का प्रेजेंट एज और पी का एज आफ्टर 6 ईयर्स। चलो ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 5 आप लोग बनाइए जरा, बहुत सारा क्वेश्चन नंबर बता दिए, क्वेश्चन नंबर 5 बनाइए।
क्वेश्चन दिख ही नहीं रहा,
चलो अब देखो लकी ड्रॉ
प्रोजेक्टर का दिक्कत है,
है, इसलिए जरा question number 5, present age of x and y,
mobile में निकालो ना, मोबाइल से करो।
present age of x and y are in ratio 5:6। 7 year hence, 7 year hence का मतलब 7 साल बाद क्या है रेशियो जो है वो 6:7 हो जा रहा है। तो प्रेजेंट एज बताओ x का,
अब इसका हो जाएगा 5x by 6x plus में 7 करेंगे,
5x plus 6x,
5x plus
5x divided by 6x कर लो, प्लस 7 प्लस 7 दोनों में ऐड हो जाएगा and that is equal to 6/7।
और प्लस 7 दोनों
1 आएगा।
हाँ करो, करके बताओ।
ये आंसर दे दिए मैम।
ए 35,
यस।
ठीक है।
पूछ क्या रहे?
Present age of x, B, B एक का बी एक का ए, चलो और आगे
B होगा, बी होगा मैम। जैसे कि एक्स का मान को मतलब 7 आ रहा है,
मैम 42 बी।
7 आ रहा है, तो प्रेजेंट एज का रेशियो पूछ रहा है ना,
प्रेजेंट का होगा मैम 5x plus 7।
एक्स का
X का प्रेजेंट
मैम एक्स का वैल्यू 7 आया
7 प्लस ऐड नहीं होगा,
35 7
और एक्स का वैल्यू
35 हो जाएगा। प्लस 7 7 साल बाद का कर रहा है ना, तो प्लस नहीं करोगे
मैम ए ना हुआ
यस मैम, ठीक है, ठीक
प्रेजेंट एज, हाँ ए होगा,
35
हाँ क्योंकि 35 होगा, 1 7 7 साल बाद वाला ये रेशियो है।
एक्स का मांग रहा है ना, वाई का 42 हुआ।
हाँ ठीक है,
35।
हो गया, क्लियर है, बन गया।
यस
क्या रिसर्च कर रहे हैं, बन गया? क्यों, क्या समझ में नहीं आया? क्या समझ में नहीं आया? तुम तो पूछे भी नहीं, तब तो और ही अच्छा बात है।
एज बढ़ेगा तो दोनों का
चलो देखो इसमें क्वेश्चन नंबर 7 समझ के देखो, वैसा ही क्वेश्चन है। 6 years ago the ratio of the age of Kunal and Sagar 6:5। 6 साल पहले उसका एज का रेशियो है 6:5। 4 ईयर हैंस, 4 साल बाद, पहले हम 6 साल पहले की बात कर रहे हैं, प्रेजेंट का कोई बात नहीं कर रहे हैं, 4 साल बाद की बात कर रहे हैं। 4 साल बाद क्या दे रहा है, 4 years hence the ratio will be 11:10। What is the Sagar age at present? Information दिया है पास्ट का, फ्यूचर का, प्रेजेंट एज पूछ रहा है।
ये जाएगा तो माइनस।
हाँ तो करो बना, ठीक है। प्रेजेंट एज को x consider कर लो, x minus x, x plus जो भी करना है, या फिर पास्ट के ईयर को ही एज ले लो
प्रेजेंट एज को एक्स मारेंगे तो उसका मतलब पास्ट एक्स माइनस हो जाएगा और उसके
मैम इसमें एक बार तो माइनस
ऐसे, ठीक है। तो पास्ट को ही x मान लो, तो x plus 6 हो जाएगा, प्लस 4 कर लो, ठीक है। तो x plus 6 plus 4 मतलब x plus 10 is equal to आपके पास 11 हो जाएगा इधर, और डिवीजन में आ जाइएगा फिर 5x 6x plus x होगा ना। माइनस देखो दो तरीका है इसको बनाने का। आपके पास x number ले लीजिए, पहले क्या बोला गया है, रेशियो क्या था
रेशियो मैम 5 और
5
6:5, ठीक है। अब 6:5 का जो रेशियो है इसमें बता रहा है 6 है और 5 है। अगर हम ये कब का है, 6 साल पहले का, 6 ईयर अगो, ठीक है।
6 साल पहले
अब 6 ईयर एगो ये रेशियो था, तो मान लीजिए जो ये तो रेशियो है, नंबर क्या हो जाएगा 6x और 5x होगा, बताओ। अब बोला गया है 6 साल, ये 6 साल पहले का हम रेशियो ले रहे हैं, तो अभी क्या हो जाएगा 6x plus 6 हो जाएगा क्या
नहीं, +6 हो जाएगा।
अभी का एज एग्जैक्टली। इसी तरह आपका क्या आ जाएगा 5x plus 6 हो जाएगा, क्योंकि इसमें भी तो 6 ही ऐड करेंगे, 6 साल उसका एज बढ़ा है तो इसका भी होगा।
Yes ma'am.
तो प्रेजेंट निकला
पहले का माइनस
हाँ
ना मैम,
निकालना है प्रेजेंट एज।
मैम प्रेजेंट एज है ये, प्रेजेंट एज
ठीक है, प्रेजेंट एज इसमें सिंप्लीफाई करेंगे, लेकिन अब यहाँ से इंफॉर्मेशन पूरा नहीं ना मिल रहा है। इसके बाद बोला गया है कि 4 साल बाद, 4 साल और जोड़ लो,
10 हो जाएगा।
हाँ, प्लस इसमें और 4 साल ऐड करो, ये जो रेशियो है that is 11/10। अब यहाँ से बना सकते हो, इससे पहले वाले रिलेशन से यहाँ तक के इंफॉर्मेशन से नहीं बन सकता क्वेश्चन, क्योंकि कोई इंफॉर्मेशन रिलेटेड मिलना चाहिए ना, तब निकालोगे ना एक्स का वैल्यू कैसे।
6 साल पहले पर इसे 5/6 दिया हुआ है और फिर 4 साल बाद 11/10 दिया हुआ है।
हाँ हाँ, तो अब इसमें 6x plus 5 plus 6 plus 10 4 करेंगे। अब यहाँ से मिलेगा x हमको, x का वैल्यू निकालिए, फिर x का वैल्यू प्रेजेंट एज बता दीजिए।
दो इक्वेशन लिख बना सकते हैं, एक में ही बन जाएगा।
एक में कैसे बनाओगे?
1 - 6 1 - 6 करने से तो पहले वाला निकाल देंगे, तो जो दिया हुआ 6/5 और फिर 4 साल बाद जो देते हैं 1 + 4 1 + 4 11/10।
हाँ, तो फिर भी तो प्रेजेंट एज निकालना है ना, निकालना प्रेजेंट एज है। हाँ सही है।
X equals to 2 ma'am.
यहाँ से x का वैल्यू 2 आ गया, 6x plus 4 4 है आपका, तो 10 10 6 into 10 60, यहाँ पे आ जाएगा 60x।
तो present जो प्रेजेंट एज होगा उसमें 6 6 तक ही होगा ना।
हाँ 2 आ रहा है, हाँ हाँ 6 तक होगा, 6x 60x और 1155x ही आ रहा है। हाँ 9/8 प्रेजेंट रेशियो, ठीक है, देखते हैं है या नहीं। अब इसको अगर सॉल्व करोगे तो 1155 हो जाएगा, 6x 5x ये आ जा रहा है इधर 55x, और ये इधर कितना होगा, 10 से आप इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो क्या हो जाएगा, 10 into 10 100, और इधर 10 होगा मल्टीप्लाई 110, तो 110 माइनस माइनस 110 माइनस 100 ना, तो बचा क्या 100, सॉरी 10, यहाँ पे 10 आ रहा है तो x का वैल्यू 2 आ जाएगा, ये 10 और ये 5x, तो x का वैल्यू 2। तो ये जो x का वैल्यू 2 आ गया है, इस 2 को ऐड यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, 6x into 2, 6 into 2 12, 12 plus 6 18 आ गया, और इधर आपका 5 into x
हाँ हाँ फोटो।
5 into 10 plus 16,
हाँ
18 and 16। तो अगर 2 से डिवाइड करिएगा तो 9/8 है, 9/8 ऑप्शन देखो, नहीं ठीक है, 9/8 प्रेजेंट एज सागर का बता देना है, एज बताना है। तो सागर एज, सागर और कुणाल, कुणाल एंड सागर, तो डिनोमिनेटर 16 ईयर, 16 ईयर।
Ma'am 18 है तो ऑप्शन में,
18 कहाँ बोल रहा है, सागर का पूछ रहा है ना, सागर तो डिनोमिनेटर वाला नंबर है ना,
मैम 18 चला रहा है,
तो 16 भी है मैम ऑप्शन में।
देखो हाँ तो 16 ही होगा, 16।
18 है,
कुणाल का पूछ रहा है, सॉरी कुणाल का नहीं सागर का पूछ रहा है, तो कुणाल एंड सागर, तो सागर का बाद वाला है ना, हाँ 16, ठीक है, 16 ईयर।
10
सागर का 18 है, कुणाल का 16, सॉरी कुणाल का 18 है, सागर का 16।
हाँ सागर उल्टा बोल रहे हो, हाँ
प्रेजेंट एज 5
यस मैम, सागर का 16 आया।
5x plus 16, देखो इसी तरह इसमें दूसरा दिया है ना जयंत, ये 8 ऑफ क्वेश्चन, ये जरा देखिए तो क्या दे रहा है इसमें। जयंत, प्रेम और सारांश तीन का दिया है और तीनों का एज का सम 93 दे दिया है। तीनों का अगर अलग अलग एज मान के चलो तो तीनों का एज का जो सम होगा वो 93 है। 10 year ago the ratio of their age was like this 2 3 4। ये 10 साल पहले का रेशियो है, अभी का क्या है नहीं पता, लेकिन प्रेजेंट एज पूछा जा रहा है, सारांश का क्या होगा।
जाएगा, सब में 10 जोड़ देंगे, 2x plus जो भी है उसमें 10 जोड़ करके उसके बाद कर देंगे 9।
हाँ, 2x plus 10 हो जाएगा, 3x plus 10 हो जाएगा, 4x plus 10 होगा and that is equal to 93। तो x का वैल्यू निकालो फिर, एंड x का वैल्यू निकालने के बाद सारांश का प्रेजेंट एज बता दो, है ना।
मैम ये 10 इयर्स एगो का मैम ये रेशियो है ना।
हाँ, ये रेशियो 10 ईयर अगो का है।
10 साल आगे 10 साल ऐड कर देंगे 2x plus 10
आराम से 2x plus 10, 3x plus 10, 4x plus 10 सब में 10 ऐड होगा, क्योंकि 10 साल पहले सबका एज तो 10 साल कम ही होगा।
टोटल सम 93 दिया है।
हाँ, टोटल सम 93 दिया है, तो x निकाल लो, x के बाद निकालने के बाद प्रेजेंट एज बता दो। सारांश का सबका ही पूछेगा तो सबका ही बताया जा सकता है। बस जो क्वेश्चन प्रोजेक्टर के साथ कुछ हुआ है क्या?
X equals to 7 ma'am.
question number सारांश लास्ट जो है I think 7, x का वैल्यू 7 है तो प्रेजेंट एज ऑफ सारांश
सारांश का मैम 28, बट 28 तो है।
28 तो हो जाएगा, but present age is asking, 28 नहीं होगा, 38 हो जाएगा। 10 इयर्स एक्स्ट्रा भी तो ऐड होगा, ये 10 साल पहले का रेशियो है and it is asking for the present age 38, क्योंकि x का वैल्यू 7 आया है ना, तो 7 4 जा 28, 28 प्लस 10 because ये 10 ईयर एगो का रेशियो है तो अभी 10 साल ऐड हो जाएगा, तो 38 is the answer. ठीक है, how many हो गए? अच्छा जरा जरा ये देखो तो क्वेश्चन नंबर 10 साल वाला ये देखो तो question number 10, हाँ क्वेश्चन नंबर 10 देखिए।
yes ma'am 38 होगा आंसर।
नहीं समझ आया आप बोलो क्या है क्वेश्चन, पहले वो क्वेश्चन का रेशियो बताओ तो क्या क्या है। 2 3 4, ठीक है, 2:3:4 ये है, और तीनों का एज का सम जो है that is 93, तो ये 2 3 10 साल पहले का रेशियो है, तो इसका एज अभी क्या होगा, 2x plus 10 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये तो रेशियो है, तो रेशियो में हम हमेशा एक्स टर्म इंक्लूड करते हैं तब वो नंबर आता है, है ना।
इसका ये हो गया प्लस दूसरे का एज क्या हो जाएगा 3x plus 10, क्योंकि प्लस अभी का एज की बात कर रहा है तो 10 ऐड हो जाएगा।
10 और 4
फिर इसी तरह 4x plus 10, अभी का एज इसका क्या हो जाएगा 4x, और 10 साल ऐड, 10 साल पहले का रेशियो था, 10 साल ऐड कर दो। इन सबको जब जोड़ रहे हो तो then that is 93 है। 10 10 10 जब इसको आप ऐड करिएगा तो 10 उधर जाएगा तो 63 हो जाएगा, इधर होगा क्योंकि सब में 10 साल है और सब इधर पॉजिटिव है, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो this is 63। उसके बाद जब x को
7 आएगा
करके देखो ना, 2x 3x और 4x add करो क्या आ रहा है
9
9x हो गया, तो x 9 9x ही हो गया, तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा 7 होगा, 9 into 7, तो x का वैल्यू 7 हो गया ये। तो इस सारांश का निकाल रहा है तो 4 into 28, और ये 28 10 साल पहले का रेशियो है तो इसमें 10 साल जोड़ दोगे तो ये प्रेजेंट एज का रेशियो आ जाएगा, कितना आ जाएगा 38 आ जाएगा, क्योंकि ये रेशियो जो दिया है that is for 10 year ago, और अभी की बात कर रहा है, 10 साल पहले आप कितना एज था नहीं पूछा जा रहा है, अभी क्या एज है वो पूछा। अगर सारांश का पूछ रहा है तब निकाल लिए, बाकी जयंत और प्रेम जो भी है था उसका भी पूछेगा तो वो भी बना सकते हैं, उसके एज के रेशियो से मल्टीप्लाई कर दो, 10 साल सब में ऐड होगा, वो तो कांस्टेंट ही है। हाँ मल्टीप्लाई करके बस निकाल लीजिए, हो गया काम खत्म, है ना। देखिए आगे क्या है, ये क्वेश्चन नंबर 10 जरा देखिए तो Hitesh is 40 year old and Ronnie is 60 year old. How many year ago was the ratio of their age 3:5? सोचो जरा क्या है, दोनों का अलग अलग एज दे दिया है।
मैम क्वेश्चन नहीं दिख रहा।
एक मिनट, स्क्रीन विजिबल नहीं है? Now is it visible?
Ma'am अभी है।
Okay
Yes ma'am.
चलो देखो तो क्वेश्चन नंबर 10 है, 40 ईयर ओल्ड है एक हितेश, दो लोग हैं हितेश और रोनी, दोनों का एज दिया हुआ है। How many year ago was the ratio 3 और 5 का रेशियो कब होगा ऐसा? देखिए जरा,
प्रेजेंट जिस टाइम वो होगा वो एज पूछ रहा है, ये रेशियो
हाँ प्रेजेंट एज का जो नहीं, लेकिन ये पहले का पूछ रहा है, प्रेजेंट एज दिया हुआ है, ठीक है, कितने साल पहले ये रेशियो रहा होगा,
40x by 60x equal to 60 है। रेशियो दिया तो आते ही।
एज दिया हुआ है, यहाँ से एक्स निकालो, जो अभी तक जो क्वेश्चन बनाते थे ना उसका जस्ट अपोजिट इंफॉर्मेशन गिवन है, ठीक है। पहले रेशियो गिवन होता था, कुछ साल पहले कुछ साल बाद, फिर एज निकालने बोला जाता था। अब एज they दिया है, रेशियो भी दे दिया है, कितने साल पहले या फिर कितने साल बाद ऐसा रहा होगा। हाँ, एक वो पूछ रहा है मतलब पहले का ही पूछ रहा है,
मैम 10 साल पहले।
10 साल पहले, तो 10 साल पहले जाएंगे तो एज क्या हो जाएगा, इसका 30 हो जाएगा और दूसरे का 50 हो जाएगा, तो 3:5 हो जाएगा, सिंपल।
10 10
हाँ तो वही x is equal to 10 आ रहा है ना, वही 10 आंसर हो गया।
-10
-10 मतलब पीछे जा रहे हैं, हाँ बस हो गया, ठीक है। तो रेशियो इतना कब होगा, 3:5 इससे।
10 30
और इसको अगर ऑप्शन के बेसिस पे भी बनाना चाहो तो सबसे अच्छा है।
हम एक का 30 एक का 50 लगा
हाँ 30-50 होगा तो 3:5 हो जाएगा, बस सही है। तो उतना सॉल्व करने का जरूरत भी नहीं है, ऑप्शन के हिसाब से चले जाओ, हो गया।
हम छोटा ही नहीं बनेगा।
हाँ बन जाएगा, लेकिन हिट एंड ट्रायल मेथड से भी इसको चेक कर सकते हो। 10 साल 5 साल जो जो ऑप्शन दिया, 5 साल पहले करोगे तो इसका एज क्या होगा, 35 हो जाएगा, इसका 55 होगा, है 3:5 नहीं है। 10 साल पहले जाओ 30 50 हो जाएगा, है। 20 साल पहले चले जाओ कुछ और ही रेशियो आ रहा है, यही चीज चेक करना, ठीक है। और सिंप्लीफाई कर रहे हो वैसे भी कर लोगे तो वो भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13 जरा देखिए तो, the ratio of age of a man and his wife is 4:3. After 4 years, this ratio will be 9:7. Present age, the ratio of the man, the age of man and wife 4:3 है। After 4 years, जो भी जिस समय का ये रेशियो है इसके 4 साल बाद, after 4 years this ratio will be 9:7. If at the time of marriage the ratio was 5:3, then how many years ago they were they married? कितने साल पहले शादी हुई थी? शादी के समय का रेशियो ये दिया है, अभी का रेशियो ये दिया है, 4 साल बाद का रेशियो ये दिया है। अब निकालो रेशियो एज, कहाँ से कंपैरिजन शुरू हुआ था, निकालिए।
4 साल बाद ना, 4 साल 8 9 बटा 7 हो जाता है।
हाँ <laughs> तुमको जाने के लिए बोल भी नहीं रहा है, तुमको सिर्फ ये बोल रहा है कि आप क्या एज का रेशियो रहा होगा वो बताओ, क्या एज रहा होगा। You have to calculate that age. ये कहीं ना कहीं वो गेस गेम है जो आप कंपैरिजन करते हैं।
अभी एज है, इस वक्त ये एज था तो उस वक्त क्या एज रहा होगा, जिसको या तो जनरली लोग ओवर एस्टिमेट या अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं। तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन के हेल्प से एग्जैक्टली लाओ।
मैम
बोलो गोविंद, क्या बोल रहे हो, बोलिए।
और 24, x equals to 8 निकलेगा
24। हाँ नहीं देखो, 24 साल पहले, 24 साल पहले का ऑप्शन नहीं है।
मैम। प्रेजेंट एज मैम दोनों का 32 और 24, x equals to 8 निकल रहा है मैम जब रेशियो लेने पर अभी।
present as, अच्छा x का वैल्यू 8 निकल रहा है, तो x का वैल्यू अगर 8 निकल रहा है तो यहाँ पे इस रेशियो के हिसाब से कितने साल पहले वाला तो इससे कोई इंफॉर्मेशन मिलेगा?
यस मैम।
पूरा है।
अच्छा, तो पहले वाला इंफॉर्मेशन मैम उस टाइम जो पहले वाला भी बिफोर क्वेश्चन बनाए थे वैसे बनेगा आप ये
x 4 साल पहले। हाँ
करेंट एज निकलने के बाद
हाँ हाँ, प्रेजेंट एज पता है तो उससे बैक जाओ, रेशियो गिवन है वो।
और 24 32 और 24 माइनस x
option दिख रहा है ना, 8 year, 10 year, 12 year, 15 year ago कब शादी हुई थी, उसका रेशियो बताइए।
6
How many years, cross verify करेंगे।
x 3
प्रेजेंट एज मिल गया ना, अब ऑप्शन के बेसिस पे कर लो।
32।
4 साल बाद रेशियो 9/10 होता है।
तो यहाँ से एक्स निकाल लो।
Ma'am 4x plus 4 by 3x plus 4 equal to 9 by 7 होगा।
4 + 4 8 आ रहा है।
ऐसे क्वेश्चन है।
क्या बोल रहे हैं?
यहाँ पर ये इक्वेशन बना है, 4x plus 4 और by 3x plus 4 equal to 9 by 7, ऐसे क्वेश्चन है।
4x plus 3 ठीक है, 4x plus 4 and 3x plus 4 is equal to 9/7। हाँ ठीक है,
इसका वैल्यू 8 है।
8 आया x का वैल्यू, ठीक है। अगर 8 का x का वैल्यू 8 आ रहा है तो उससे आप प्रेजेंट एज, अब इस क्वेश्चन को पहले जैसे क्वेश्चन बनाए थे ना, अभी जस्ट पहले जो क्वेश्चन बनाए हो, क्योंकि प्रेजेंट एज मिल गया, प्रेजेंट एज का रेशियो मिल गया, पहले का मिल गया, x का वैल्यू मिल गया तो रेशियो मिल गया ना, x 5x, और अभी करेंट एज मिल गया, रेशियो पहले का मिल गया, तो कितने साल पहले ये रेशियो रहा होगा ऑप्शन के बेसिस पे, या फिर जैसे भी प्रशांत बना रहे थे बनाओ। समझ आया कि नहीं आया क्या बोल रहे हैं? नहीं, x का वैल्यू निकाल ली, अब x का वैल्यू के बाद इंफॉर्मेशन देखो, जस्ट पहले अभी जो क्वेश्चन बनाई थी क्या था हितेश, और ये वाला देखो प्रेजेंट एज दिया हुआ है, पहले का रेशियो दिया हुआ है, कितने साल पहले वो रेशियो रहा होगा, क्वेश्चन नंबर 10। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 13 को बनाना है इतना सॉल्व करने के बाद।
ये 3 है ना, 32 8 3 6 9 6 3 2x हो गया,
बोलो।
मैम 16 आ रहा है मैम,
16 ईयर एगो शादी हुई थी, हो सकता है,
ऑप्शन ही नहीं है मैम।
बट 16 ऑप्शन तो नहीं है। हाँ तो फिर क्या होगा, चलो देखते हैं क्या है, फिर से वापस से चले जाते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन का इंफॉर्मेशन सबसे इनिशियल स्टेज बताओ क्या है, 4-3 का एज रेशियो 4:3 यही है ना। तो एज अगर देखें तो this is the ratio, तो एज क्या हो जाएगा 4x and 3x।
plus 4 upon 3 plus 4।
ये सिंपली अभी का बस एज बता रहे हैं, नंबर रेशियो को एज में करो।
5 3 दे रहा है, वो कब का दे रहा है,
वो मैरिज के time, at the time of marriage उसका रेशियो हुआ था, ये प्रेजेंट है, वही वही बैक जाना है, रुको एक minute.
तो वो वेरीफाई कैसे करेंगे?
4x plus 4 present age है, 4 साल बाद, तो 4x plus 4 divided by 5x 3x plus, ये जो रेशियो है this is 9/7, so 9/7
3 plus 4 9/7।
ये शादी के टाइम का है,
ये प्रेजेंट है, प्रेजेंट का
नहीं, 4 साल बाद,
अभी का है।
ये 4 साल, देखो ये जो है वो अभी का है, ये अभी का एज हो गया, ये अभी से 4 साल बाद का है। जो भी एक नहीं, एक पर्टिकुलर पॉइंट कोई भी बोल रहा है, नहीं पता कौन सा पॉइंट बोल रहा है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे उसका एज 4:3 है, किसी भी समय रहा हो।
शादी के 4 साल बाद
दूसरा समय बता रहा है इस समय के 4 साल बाद, तो इस समय के 4 साल बाद 9/7 है। और इसके बाद यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन दिया है 5:3 है ना शायद, देखो तो at the time of marriage 5:3 ratio था, तो इस समय देखेंगे तो 5x और 3x यही एज हो जाएगा। यहाँ से x का वैल्यू निकालो तो एज मिल जाएगा, और एज का रेशियो कब ये था तो उसका वैल्यू निकालो।
8 आ रहा है, 8 आ रहा है,
एक 8 बता रहे हैं, एक 16 बता रहे हैं,
8 आ रहा है।
8 होगा क्योंकि 16 तो हो नहीं सकता है, ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे जब सिंप्लीफाई करिएगा 7 2 ये 28 है और ये
7 को 28, 7 को 28, 9 27, तो 1 आ गया, इसमें माइनस करा
27,
यहाँ से 8 आ जाएगा मैम एक्स का।
एक्स का वैल्यू तो मैम 8 आएगा।
एक्स आ गया, ये 4 और 4 8 हो गया, ठीक है, ये 8 आ गया। अब इसके बाद जो at the time of marriage ये डिफरेंस, अब थोड़ा सा एक मिनट यहीं पे रुक जाओ, तुमको ये रेशियो पता है मैरिज टाइम का और ये x का वैल्यू पता है, x का वैल्यू पता है तो एक काम ये कर सकते हो कि इस x को मल्टीप्लाई कर लो, क्या आ रहा है आंसर 5 × 8 40, और ये जो आ रहा है
आप कर 24।
24।
24।
ये जो एज दिया हुआ है वो अभी का मैरिज के टाइम का एज दिया हुआ है, क्योंकि रेशियो वही है।
24.
तो ये जो एज दे रहा है, ठीक है, इस ये शादी के टाइम का एज है,
जब तक मैरिज 40 साल में
हाँ जो भी है। इसके बाद अब आगे देखिए क्या है। इसके बाद अब इसी के अकॉर्डिंग आपको अब देखो यहाँ पे प्रेजेंट एज हमें पता है, प्रेजेंट एज भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं ना। ये जो रेशियो दे रहा है इसको प्रेजेंट एज मान सकते हो, 9 साल जो 9 7 वाला रेशियो आ रहा है, इसको प्रेजेंट एज निकालोगे तो ये क्या हो जाएगा, प्रेजेंट एज क्या है,
हाँ तो निकल जाएगा 8 5 30। 72 49।
72 होगा ना, 72 49, तो 72 49, तो ये रेशियो डिफरेंस निकाल रहे हो तो क्या आ रहा है, तो ज्यादा ही आ रहा है, 32 आ रहा है कुछ। एक मिनट रुको, वापस एक बार देख रहे हैं, कोई इन्फॉर्मेशन हम लोग मिस तो नहीं कर रहे हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। चलिए यहाँ देखिए ये कुछ
नहीं तो पहले
इक्वेशन तो जो बनाए शुरुआत में हम लोग x का वैल्यू ला रहे हैं वो तो ठीक ही है। इसके बाद हमको देखना है क्या एज का रेशियो 5 और 3 है। अच्छा एक मिनट, हम लोग शुरुआत में जा ही क्यों रहे हैं, इस पोर्शन को नहीं करेंगे, एक मिनट रुको, ये पोर्शन रहने दो। ये एज हम इस इक्वेशन से तो निकाले नहीं है तो इसके लिए ये वैलिड नहीं है ना। x का वैल्यू 8 आया है वो इस केस में आया है ना, तो प्रेजेंट एज यहाँ से निकलेगा, कितना आ रहा है 32 और यहाँ पे 24, ठीक है।
20।
32 और 24 का जो ये एज है ये रेशियो दिया हुआ है प्रेजेंट का, ठीक है। अब इसमें इसका रेशियो बैक जाके कुछ नंबर x minus होगा, मतलब आप लिख सकते हैं 32 माइनस x, क्योंकि ईयर्स की बात कर रहे हैं, हाँ, डिवाइडेड बाई 24 माइनस x लिख सकते हो। ये घटा रहे हैं जब ये अमाउंट, then हमारा नंबर क्या आ रहा है 5/3, ये मैरिज टाइम का रेशियो,
मैम 12 होगा आंसर।
ठीक है।
मैम 12 होगा आंसर।
हाँ हो सकता है, 12 हो सकता
ऑप्शन के हिसाब से मैम 12 होगा।
है। इसको सिंप्लीफाई करो ना, देखो क्या आंसर आता है, 3x 5x 2x, और यहाँ से डिफरेंस निकालो, जो आएगा वही ईयर है, x ही ईयर है।
मैम ऑप्शन के हिसाब से 12 आ रहा है,
बोलो। ठीक है ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से नहीं, यहाँ क्वेश्चन के हिसाब से ये सॉल्यूशन के निकालो ना, इसको सिंप्लीफाई करो, आ जाएगा आंसर, करके देखो।
को सिंप्लीफाई किए मैम 16 आ रहा है।
इसको सिंप्लीफाई करने पे 32 माइनस
अच्छा नहीं नहीं मैम 16 नहीं आ रहा मैम, 12 ही आ रहा है, 12 ही आ रहा है,
12 ही आएगा,
12 भी आएगा मैम।
12 ही आया मैम। 2x equals 24, x equals to 12।
इसको सिंप्लीफाई कर लो बस ये आ जाएगा। क्योंकि हम आप यहाँ शुरुआत में हमने क्या किया, 5:3 ले लिया था, बट 5:3 इसके लिए तो वैलिड नहीं था ना, यहाँ के लिए वैलिड है ना, क्योंकि इन दोनों के इक्वेशन से आप ये सिंप्लीफाई करके ला रहे हैं।
Yes ma'am 12 होगा।
तो आंसर 32 और 24 हो रहा है। 32 एंड 24 का जो इसमें है कोई कॉमन टर्म, कितने साल पहले, कोई भी एक्स ले लो, एक्स ईयर्स अगो, यहाँ पे एक्स का मतलब कोई पर्टिकुलर ईयर है, तो 32 माइनस 12, माइनस 12 जो भी माइनस मीन्स बैक जा रहा है, तो 12 साल पहले, एज नेगेटिव नहीं होगा, 12 साल पहले माइनस अगर इन केस मैथमेटिकली वो आ रहा है तो उसको आप इंटरप्रेट कर सकते हैं that is minus 12 year ago, मतलब 12 साल पहले।
माइनस प्लस।
पॉजिटिव आ रहा है तो आफ्टर, ठीक है। एज पर्टिकुलर नंबर तो नेगेटिव नहीं होगा, माइनस अगर आ रहा है तो that means वो पहले की बात कर रहा है, अभी की बात कर रहा है तो फिर एक्स हो जाएगा, और बाद की बात कर रहा है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। इसमें ज्यादा क्वेश्चन इस सेक्शन में नहीं है, कोशिश करिएगा ये बन जाए और बना सकते हो, ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है। अराउंड 40 शेयर किया हुआ है, पहले ही मैंने कर दिया, अराउंड 40 है, बस इतना ही क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं है, 40 ही है एग्जैक्ट, ठीक है। करके देखिएगा, फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में करते हैं।
क्लास का टाइम हो गया, 1 मिनट लेट नहीं, उसका टाइम सही है नहीं। 9 से 10, 6 मिनट ज़्यादा, तो 10 से 11।
चलो ठीक है फिर।